So hey guys, this is Suraj Sharma and you are watching Neat Roots. तो आज के इस वीडियो में हम सीखने जा रहे हैं Animated Bottom Navigation Bar. तो Animated Bottom Navigation Bar क्या होता है, सबसे पहले हम वो देखेंगे और उसको फिर हम कैसे यूज़ करेंगे उसको हम वो भी देखेंगे।
Welcome to new era of Android app development और अब हम बनेंगे Android के चैंपियन।
तो सबसे पहले मैं क्रोम पे चलता हूँ और क्रोम पे जाने के बाद मैं यहाँ पे सर्च करूँगा Animated Bottom Navigation Bar. इतना मैंने सर्च किया और इतना सर्च करने के बाद हम चलेंगे इमेज पे और इमेज पे आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्या मिल जाएंगे, Animated Bottom Navigation मिल जाएगा, राइट। हम यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट तो हम दूसरा यूज़ करते हैं जो कि हमारे को Android प्रोवाइड करवाता है, लेकिन आप कुछ इस टाइप का करना चाहो यूज़, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखो, इस टाइप का कुछ यूज़ करना चाहो तो आप ऐसे यूज़ कर सकते हो। कुछ आपके पास अलग-अलग टाइप के यहाँ पे Bottom Navigation Bar मिलेंगे, तो ऐसे भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, राइट। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम थर्ड पार्टी लाइब्रेरी, लाइब्रेरीज जो होती है उनको हम कैस-, कैसे अपने Android एप्लीकेशन में यूज़ करेंगे और उसको यूज़ करके एक अच्छा सा एप्लीकेशन में Bottom Navigation Bar हम कैसे लगा सकते हैं। क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट जो रहता है हमारा वो बहुत ही सिंपल सा होता है और उसमें कुछ खास दिखता नहीं है, नॉर्मल ऐसा रहेगा आपके पास और ये ऐसा हम इसको बस डायरेक्ट चेंज कर सकते हैं, राइट। तो अब हम यहाँ पे चलते हैं, सबसे पहले सर्च करते हैं, फिर से हमको यही सर्च करना है Animated Bottom Navigation Bar, और इतना सर्च करने के बाद आपको मिल जाएगा यहाँ पे। और इतना यहाँ पे एक और चीज़ सर्च करना, गिट हब, इतना सर्च किया अपन ने और आपको यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग तरीके के आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो मैं यहाँ पे फर्स्ट वाला ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं देखता हूँ आपको कि तो इस टाइप का कुछ अगर आपको यूज़ करना हो तो आप इस वाले जो हमारा है ड्रॉपर्स वाला, इसको आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ओके। तो इसको यूज़ करने के लिए हमें कुछ ची-, कुछ चीज़ों की यहाँ पे ज़रूरत पड़ने वाली है, तो उन चीज़ों को हम यहाँ पे अभी देखेंगे। और उससे पहले मैं आपको चलता हूँ और एक प्रोजेक्ट को हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं, राइट। तो मैं न्यू प्रोजेक्ट पे जाऊँगा और यहाँ पे एम्प्टी व्यू एक्टिविटी मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया, न्यू नेक्स्ट पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे हम लिखेंगे Bottom Navigation Bar, इतना मैंने यहाँ पे लिखा। और लैंग्वेज आप Kotlin सिलेक्टेड रहने देना और जो भी सेटिंग आपको यहाँ से चेंज करनी हो वो कर लेना, ओके। नेम हमने डाला था यहाँ पे, इससे कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है, आपका जो प्रोजेक्ट है वो आप उसमें भी डायरेक्ट इसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फिनिश पे मैं क्लिक करता हूँ और अपने प्रोजेक्ट को हम यहाँ पे रेडी होने देते हैं और बिल्ड को ओपन करके हम यहाँ पे देख लेंगे, जिससे कि अगर कोई एरर आएगा हमारे प्रोजेक्ट में तो उसको हमें यहाँ पे पता चल जाएगा कि क्या एरर है, और नहीं आएगा तो ऑब्वियस सी बात है हम रेडी टू गो रहेंगे। और यहाँ पे मेरे पास आया टिप ऑफ द डे, तो आप मुझे बता सकते हो कि आपका आज का टिप ऑफ द डे क्या आया था कमेंट में। तो बिल्ड को मैंने ओपन किया और यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि कोई एरर ना आए।
तो बिल्ड जो था हमारा सक्सेसफुली हो चुका है। तो मैं इसको करता हूँ मिनिमाइज़ और अब हम इस प्रोजेक्ट को यूज़ करने के लिए रेडी है। तो मैंने यहाँ पे गया और इसको मैं यहाँ पे थोड़ा सा मैनेज कर लेता हूँ और मैंने ग्रेडल स्क्रिप्ट को यहाँ पे मैंने ओपन किया है। अब मैं मिनिमाइज़ करूँगा और इस चीज़ को यूज़ करने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी वो सब कुछ आपको यहीं पे मेंशन मिल जाएगा। ओके, तो हमें यहाँ पे स्क्रीनशॉट मिल रहा है कि आप इस टाइप का इसमें कुछ यूज कर सकते हो। ठीक है, आपको यहाँ पे कुछ चीज़ें यहाँ पे मिल जाएगी जो मतलब जैसे कि आपको एक्सएमएल में ये फाइल यूज़ करनी है, उसके बाद आप मेन्यू आइटम में ये चीज़ आपको यूज़ करना है, राइट। और यहाँ पे आपको बॉटम बार के ऑन टैब सिलेक्टेड पे आप ये वाला कोड यहाँ पे यूज़ कर सकते हो और भी मतलब बहुत कुछ है यहाँ पे, आप इन चीज़ों को पढ़ सकते हो, राइट। तो हम यहाँ पे सिर्फ यूज़ करके देखेंगे कि कैसे हम इसको इनेबल करते हैं। तो यहाँ पे हम चलते हैं सबसे पहले और देखते हैं कि कहाँ से हमें सब चीज़ें यूज़ करनी है। तो मैं यहाँ पे आया, नीचे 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 और नीचे चलते हैं और कहीं ना कहीं हमें इसको कोड मिलेगा जहाँ से हम इसको यूज़ करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो देखो सब कुछ आपको यहाँ पे पता चल गया। तो मैं ऊपर चलता हूँ और इम्प्लीमेंटेशन का आपको यहाँ पे कोड मिल जाएगा टॉप पे। हम्म, तो ये देखो इम्प्लीमेंटेशन का आपका कोड मिल गया। तो इस कोड को आपको क्या करना है, कॉपी करना है। तो मैंने इसको कॉपी किया और कॉपी करने के बाद आपको जाना है अपने Android Studio पे और बिल्ड डॉट मॉड्यूल ऐप वाला है आपका ये, इसको आपको ओपन करना है, राइट। इसको ओपन करने के बाद आप क्या करोगे, बॉटम में जाने के बाद इसको आपको करना है पेस्ट और ये जो लास्ट वाला है इसको आपको चेंज करना है डबल कोट्स में, तो इसका आपका आगे का भी ये ऑटोमेटिक ही चेंज हो जाएगा, राइट। अब इसको भी आपको यहाँ पे ब्रैकेट लगाना है ओपनिंग, और यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज आपको यहाँ पे लगाना है। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे करना है सिंक और बिल्ड को ओपन करके देख लेना कि कोई एरर ना आए। तो हमारे बिल्ड हो चुका है सक्सेसफुल। अगर यहाँ पे येलो वार्निंग भी आती है तो आप समझ जाना कि आप इस चीज़ को यूज़ करने के लिए रेडी नहीं हो। तो पहले जो भी एरर आएगा आपका उसको आपको फिक्स करना है, ओके। तो हमने यहाँ पे ये तो कर लिया। अब क्या करते हैं, इसको हम हटाते हैं यहाँ से, क्लोज़ करते हैं और मैंने इसको भी यहाँ से रिमूव नहीं करते, चलो ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, मैं चलता हूँ अपने क्रोम पे और सबसे पहले हमें इसके बाद क्या चाहिए, एक ये वाला एक्सएमएल में कोड चाहिए। तो मैंने इसको यहाँ से किया कॉपी और कॉपी करने के बाद मैं चलता हूँ यहाँ पे स्प्लिट में और स्प्लिट में जाने के बाद इसके जस्ट नीचे मैं इस कोड को यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा, राइट। और अब इसको मुझे क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ कंस्टेंट करना है। तो मैंने बॉटम से कंस्टेंट किया और, और इसकी हाइट जो है, हाइट अभी हम यहाँ पे कुछ भी नहीं डालेंगे, आप बस इसको कंस्टेंट कर लेना और इसके बाद हमें कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी वो हम यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर लेंगे, राइट। तो मैंने इसको यहाँ से कंस्टेंट कर दिया। अब देखो यहाँ पे मुझे एक मेन्यू की ज़रूरत पड़ती है। जैसा कि आपको पता होगा कि आप बॉटम सीट यहाँ पे यूज़ करते हो तो आपको मेन्यू की ज़रूरत पड़ती है। तो सबसे पहले हम उसको क्रिएट करेंगे। तो हमने रेस में क्लिक किया, न्यू पे क्लिक किया और यहाँ पे आपको मिल जाएगा फोल्डर्स के नाम से एक फोल्डर, राइट। तो इसमें जाने के बाद आप यहाँ पे मिलेगा आपको मेन्यू के नाम से एक फोल्डर मिलेगा। और अगर आपको यहाँ पे नहीं मिल रहा है ये तो आप सिंपली जाके यहाँ पे खुद भी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। तो डायरेक्टरी पे आपको क्लिक करना है और न्यू डायरेक्टरी में आपको डालना है यहाँ पे मेन्यू। तो मेन्यू डाला मैंने और एंटर किया तो आपके पास एक मेन्यू नाम का फोल्डर आ जाएगा। इसके अंदर आपको क्या करना है, न्यू और मेन्यू रिसोर्स फाइल आपको यहाँ पे क्रिएट करना है। अब इसका सिंपली आपको नेम डालना है, तो यहाँ पे नेम डाला हुआ है टैब्स, आप चाहो तो आपका कस्टम भी यहाँ पे डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पे टैब डाला हुआ है तो ऑटोमेटिकली मैं यहाँ पे टैब ही डाल देता हूँ। तो टैब्स मैंने यहाँ पे डाल दिया और एंटर करते हैं, राइट। तो एंटर करते हैं आपके पास कुछ इस टाइप का यूआई शो होगा। तो इसमें आपको क्या डालना है, मेन्यू कुछ आइटम्स आपको यहाँ पे डालने पड़ते हैं। तो मैं स्प्लिट में चलता हूँ और स्प्लिट में जाने के बाद आपको यहाँ के अंदर, इसके अंदर आपको वो चीज़ें डिफाइन करनी होती है जो आपके बॉटम नेविगेशन में आता है। जैसे कि मैं आपको बता दूँ, मैं इसको मिनिमाइज़ करता हूँ, क्रोम पे चलते हैं। तो ये देखो, जो ये जो है ना आपके पास यहाँ पे अलार्म, स्टॉप वॉच, टाइमर, तो ये सब क्या है आपके मेन्यू के आइटम्स है। तो ये आपको यहाँ पे क्रिएट करने पड़ते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इन चीज़ों को यहाँ से डायरेक्ट ही कॉपी कर लेता हूँ। देखो ये मेन्यू वाला टैग को मैंने कॉपी नहीं किया है क्योंकि वो ऑटोमेटिक वहाँ पे मुझे मिल रहा है। तो मैंने यहाँ पे मैं कॉपी किया और अपने Android Studio में जाने के बाद यहाँ पे मैंने पेस्ट किया। तो ये चार चीज़ें, पांच चीज़ें हमारे पास आ चुकी है। अब ये जो एरर आ रहा है ये कैसे सॉल्व होगा, स्ट्रिंग में कुछ वैल्यू थी वो हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल नहीं है और ड्रॉएबल में आइकन्स हमारे पास अवेलेबल नहीं है। तो इसके लिए क्या करेंगे हम, यहाँ पे कस्टम ही हम इसको यहाँ पे डालने वाले। तो मैंने इसको रिमूव कर दिया, इसको रिमूव कर दिया, इसको भी रिमूव कर दिया और इसको भी मैंने यहाँ से रिमूव कर दिया। तो टाइटल्स हमारे पास आ चुके हैं और एरर भी हमारे पास जा चुका है। अब यहाँ पे हमें क्या चाहिए, सिर्फ आइकन्स चाहिए, जो कि आइकन हमें यहाँ पे मिल जाएंगे। तो ड्राइवल में मेरे पास अभी आइकन है नहीं, लेकिन यहाँ पे एक आइकन मेरे पास अलार्म वाला आ रहा है और बाकी को हम यहाँ पे ऐड करेंगे। तो ड्राइवल में जाने के बाद राइट क्लिक करोगे और वेक्टर एसेट में जाने के बाद आपको यहाँ पे लोकल ही यहाँ पे बहुत सारे आइकन्स आपको मिल जाते हैं जो कि हमें Android Studio प्रोवाइड करवाता है। तो सबसे पहले हमें चाहिए होम वाला, तो हम यहाँ पे होम सर्च करते हैं तो आपको होम का आइकन यहाँ पे मिल जाएगा। तो मैंने सर्च किया और इसका आपको नेम चेंज करना है और होम रख लेना है, या फिर आप जो भी नाम रखना चाहो वो रख के बस उसको आपको यहाँ पे चेंज करना है। तो मैंने होम ही रख लिया। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और फिनिश पे क्लिक करते हैं। तो ये होम वाला एरर हमारे पास जा चुका है। अब हमारे पास क्या है, ब्रेड का है। तो मैं इसको क्या करते हैं, ब्रेड का हम यहाँ पे न्यू पे जाने के बाद वेक्टर एसेट पे जाने के बाद यहाँ पे हम सर्च करेंगे ब्रेड। तो मैंने यहाँ पे ब्रेड सर्च किया, लेकिन ऐसा कुछ मिल नहीं रहा है, तो हम कुछ भी डाल लेंगे यहाँ पे। तो मैंने ये डाल लिया और यहाँ पे मैं ओके करता हूँ और इसका नाम हम यहाँ पे डाल लेंगे ब्रेड। ओके, तो नेक्स्ट पे क्लिक किया मैंने, फिनिश पे क्लिक किया, तो ये भी मेरा जो एरर था ये भी यहाँ पे सॉल्व हो चुका है। लास्ट हमारे पास क्या है, कार्ट वाला है, तो हम कार्ट भी यहाँ पे ऐड करेंगे और यहाँ पे मैं जाने के बाद यहाँ पे सर्च करूँगा कार्ट, तो ये मेरे पास कार्ट का एक आइकन मिल गया। तो मैंने इसको ओके किया और यहाँ पे कार्ट डाला मैंने और इसको फिनिश किया, तो ये भी हमारा एरर यहाँ पे जा चुका है। यानी कि अब उन्हें हमने क्या किया है, मेन्यू को भी यहाँ पे सक्सेसफुली क्रिएट कर चुके हैं। अब मैं यहाँ पे जाऊँगा तो देखना, अगर मैं इसको कंस्टेंट करता हूँ यहाँ से, तो क्या होगा, इसमें मुझे मेन्यू दिखना चाहिए था लेकिन दिखा नहीं। एक बार मैं डिस्कनेक्ट करता हूँ और बॉटम को वापस से कनेक्ट करूँगा तो भी ये मेरे पास शो नहीं हो रहा है। तो इसकी हाइट जो है रैप कंटेंट है, इसकी जगह हम यहाँ से करके देखते हैं फिफ्टी फोर डी पी। तो इतना मैंने किया लेकिन अभी भी ये चीज़ हमारे पास यहाँ पे शो नहीं हो रही है, राइट। तो कोई ना कोई मिस्टेक होगी, इसको हम चेक कर लेते हैं। तो एक बार हम क्या करते हैं, इसको रीबिल्ड करते हैं, जिससे हमें पता चल जाएगा कि मैंने क्लीन किया और मैं इसको रीबिल्ड करूँगा। आई आई होप कि ये हमारे पास आ जाए। ओके, और ये एरर आया है, ये एरर आपके पास आएगा नहीं, और ये देखो आपके पास ये चीज़ आ चुकी है। तो हमारे पास कोई एरर नहीं था, वो शायद लोडिंग लेने में कोई दिक्कत हो रही थी। तो अगर आपके पास भी अगर ऐसी एरर आती है तो आप इसके क्या करना कि क्लीन करके रीबिल्ड आप प्रोजेक्ट को कर लेना। ओके, और वो जो एरर आया था वो आपके पास नहीं आएगी बिकॉज ऑफ ये एरर जो है हमारा, इसको बोल रहा है कि थर्टी फोर पे आप इसको रन करो। तो मैंने इसको किया सिंक, तो वो जो एरर है ऑटोमेटिक यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। तो मैं इसको यहाँ से रिमूव करता हूँ। अब देखो यहाँ पे आपके पास आ रहा है बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्टेड आइटम जो आ रहा है वो हमारे पास आ रहा है अलार्म वाला, लेकिन हमें अलार्म नहीं चाहिए, हम चाहते हैं कि होम पे ही सिलेक्टेड हो। तो उसको आपको यहाँ पे क्या चेंज करना है, ये देखो आपको मिल रहा है सिलेक्टेड इंडेक्स, तो इसको आपको बेसिकली यहाँ पे चेंज करना है। और जैसे कि पता होगा आपको इंडेक्स जो स्टार्ट होती है यहाँ पे कोडिंग में वो होती है जीरो से, तो हम यहाँ पे इसको कर देंगे जीरो इक्वल टू क्या हो जाता है हमारा वन हो जाता है। तो ये देखो वन वाला हमारे पास सिलेक्टेड हो चुका है। तो ये हो गया। अब इसमें आप कुछ कुछ एट्रीब्यूट्स हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो, जैसे कि ये बैकग्राउंड है तो आप इसको बैकग्राउंड को कलर को भी यहाँ पे चेंज कर सकते हो अगर चेंज करना चाहो तो, राइट। तो हम यहाँ पे बैकग्राउंड के कलर को ये ब्लू टाइप का ले लेते हैं और बाकी जो चेंजेस है वो आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगे। तो मैं नीचे चलता हूँ और मल्टीपल टाइप के यहाँ पे चेंजेस है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर आपको आइकन यहाँ पे सिलेक्टेड में चेंज करना है कलर, तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा ऐप सिलेक्टेड टाइप, ठीक है। अगर आपको कलर चेंज करना है टैब का तो आपको इसको कलर को चेंज करना पड़ेगा, राइट। और आपको जैसे टेक्स्ट के अपीयरेंस को मतलब इसका फॉन्ट वगैरह चेंज करना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हो। टेक्स्ट की स्टाइलिंग भी चेंज कर सकते हो, रिपेल इफेक्ट भी आप यहाँ पे डाल सकते हो, आइकन के साइज़ को इंक्रीज़ कर सकते हो, टेक्स्ट के साइज़ को इंक्रीज़ कर सकते हो। और भी यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, इनको आप नॉर्मली लिख के आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे आपको सिर्फ एक सिंपल सा यूज़ कर लेता हूँ और आप चाहो तो मल्टीपल यहाँ पे यूज़ कर लेना। ओके, तो आपको मिल रहा है यहाँ पे ऐप इंडिकेटर अपीयरेंस। तो सब सिंपल से इसको हम क्या करेंगे, कॉपी करेंगे और कॉपी करने के बाद वैसे आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक ही मिल जाएगा ऐप्स इंडिकेटर अपीयरेंस। तो आपको यहाँ पे जाना है और इसको आपको रिमूव करना है। ये राउंड है, इसको मैंने रिमूव किया और स्पेस दबाया तो देखो यहाँ पे स्क्वायर आ रहा है और इनविजिबल आ रहा है और ये मेरे पास क्या आ रहा है, राउंड वाला आ रहा है। तो राउंड वाला वो था। अब ये देखो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास स्क्वायर आ रहा है। अब देखो मैं राउंड सेलेक्ट करूँगा तो ये राउंड टाइप का मेरे पास यहाँ पे हो जाएगा। राउंड हो गया। अब ढंग से देखोगे तो ये राउंड टाइप का आपको यहाँ पे शो हो रहा है। अब मैं अगर इसको चेंज कर देता हूँ और यहाँ पे मैं कर दूँगा स्क्वायर, तो आपके पास स्क्वायर टाइप का यहाँ पे शो हो जाएगा। अगर मैं इसको यहाँ पे इनविजिबल कर दूँगा तो क्या होगा, ये जो था ना हमारे पास वो क्या हो जाएगा, इनविजिबल ही हो जाएगा, तो ये हमारे पास आएगा ही नहीं। अब क्या होगा, नॉर्मली बस आइकन और जो ने टाइटल है हमारा उसमें यहाँ पे इफेक्ट चेंज होते रहेंगे, राइट। तो मैं एक बार के लिए इसको मैं क्या करूँगा, इनविजिबल की जगह यहाँ पे मैं राउंड ही कर देता हूँ, अच्छा लगेगा बिकॉज ये राउंड हमें देखने में अच्छा लग रहा है। तो चलो हम यहाँ पे अब इसको क्या करते हैं, इतना होने के बाद हम क्या करते हैं, इसको रन करते हैं और चला के देख लेते हैं कि हमारे पास कोई इशू ना आए। और बाकी आपको इसको यूज़ करना तो आता ही होगा कि आपको नॉर्मली यहाँ फ्रैगमेंट को क्या करवाने, रिप्लेस करवाने इनके मेन्यू के आइटम के क्लिक पे। तो अगर ये वीडियो आपको नहीं पता है तो आप हमारे प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा कि कैसे आपको अपने फ्रैगमेंट से रिप्लेस करवाना है इन आइकन्स के, या सॉरी इन मेन्यू आइटम्स को। तो हमारा एप्लीकेशन यहाँ पे रन हो चुका है। अब देखो जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ईजिली मैं क्या कर पा रहा हूँ, इन चीज़ों को यहाँ पे यूज़ कर पा रहा हूँ। तो आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ क्रोम पे जाना है और क्रोम पे जाने के बाद आपको एनिमेटेड या फिर है ना Bottom Navigation Bar और गिटहब आपको यहाँ पे सर्च करना है। और इतना करते ही आपके पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपके पास ये आ जाएंगे, राइट। तो मैंने यहाँ पे सर्च किया, आपको और भी दिखा देता हूँ मैं यहाँ पे। आप ऐसा कुछ यूज़ करना चाहो तो यूज़ कर सकते हो और इन सबको भी आप ओपन करके देख लेना, यहाँ पे अलग-अलग टाइप के आपको ऑब्वियस सी बातें दिखने वाले हैं। देखो अगर आपको ऐसा कुछ यूज़ करना हो तो यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और मैं यहाँ पे चलता हूँ, कुछ इस टाइप का अगर आपको यूज़ करना हो तो आपको इसकी इम्प्लीम हाँ इम्प्लीमेंटेशन करनी है और आप इसको रेडी यूज़ यूज़ करने के लिए रेडी हो। और भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपको मिल जाएंगे, बस आपको एक्सप्लोर करना है और यूज़ करना है। सो आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप एक कमेंट कर सकते हैं, हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। So thank you for watching Neat Roots.